श्री हरि विष्णु देवउठनी एकादशी पर गलती से भी न करे ये पाँच काम, नहीं तो झेलना पड़ेगा यमराज का प्रकोप। देव, देवउठनी एकादशी पर भगवान विष्णु अपनी योग निद्रा से जगकर और इस संसार का सृष्टि का कार्यभार संभालते हैं। शास्त्रों के अनुसार देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी के पत्ते को तोड़ना वर्जित है। तुलसी भगवान श्री हरि विष्णु को सबसे ज़्यादा प्रिय है। देवउठनी एकादशी के दिन माता तुलसी और भगवान विष्णु के शालिग्राम रूप का विवाह हुआ था। ऐसा करने से भगवान विष्णु नाराज़ हो जाते हैं। देवउठनी एकादशी पर भगवान विष्णु को निद्रा से जगाया जाता है। उसके बाद से सभी मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। इसलिए देवउठनी एकादशी के दिन दोपहर में सोना वर्जित है। शास्त्रों के अनुसार देवउठनी एकादशी के दिन पूरा समय विष्णु की भक्ति में लगाएँ। अगर आप भगवान विष्णु की भक्ति करती है, करते हैं तो माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होगी। देवोत्थान एकादशी पर तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए, जैसे लहसुन, प्याज, मदिरा, मांस, मछली का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा काम अगर आप करते हैं तो माँ लक्ष्मी आपसे नाराज़ हो जाती है। एकादशी का व्रत करने से मोक्ष मिलता है, लेकिन अगर इन नियमों का पालन नहीं करेंगे तो आपको यमराज की यातनाएँ झेलनी पड़ेगी। शास्त्रों में ऐसे सभी एकादशी के दिन चावल खाना वर्जित है, लेकिन देवउठनी एकादशी के दिन चावल या उससे बनी बनी चीज़ों को आप बिल्कुल ना खाएँ। ऐसी मान्यता है कि एकादशी के दिन चावल खाने वाला व्यक्ति अगले जन्म में रेंगने वाले जीव की योनि में जन्म लेता है। व्रत का अगर पूरा फल प्राप्त करना चाहते हैं तो देवउठनी एकादशी के दिन किसी का अनादर नहीं करें, वाद विवाद से बचें, अपशब्द न बोलें और अपना पूरा दिन अपने इष्ट देव की भक्ति में लगा दें।